हाय फ्रेंड्स, मैं Naveen Kumar. आज मैं नए टॉपिक के साथ में आपके सामने एक नया टॉपिक लेके आया हूँ कि एक्सपोर्ट में हमको क्या website ज़रूरी है। ज़रूरी और मैंडेटरी दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। तो ज़रूरी का मतलब यह है कि क्या हमको website चाहिए होती है, तो जी हाँ बिल्कुल चाहिए होती है। और किस तरह की website चाहिए होती है और क्या इसका महत्व है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। हमको अप टू डेट रहना पड़ता है website पे, मल्टी लैंग्वेज होनी चाहिए, एसईओ फ्रेंडली होनी चाहिए। दोस्तों website कैसे बनाते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग में जब हम काम करते हैं, बिजनेस करते हैं, हम पे पैसा नहीं होता। बहुत से मेरे लोग ऐसे वीडियो देखते हैं, क्योंकि जब मैं भी स्टार्टिंग में इस बिजनेस में आया था तो मेरे पास भी पैसा नहीं था। एक डील लग जाए बस किसी तरह, एक डील लग जाए फिर तो आप हज़ारों रुपए की website ऐसे ही बनवा लोगे। पर स्टार्टिंग में क्या होता है, हम पे पैसा नहीं होता, हमको website भी चाहिए थोड़ा सा, हम पे यहाँ तक कि इवन ये पाँच सौ रुपये का जो हमारा जो आईईसी कोड है ये भी लेने की दिक्कत होती है। तो इन सब चीज़ों को भूलो और जो मैं जैसे जैसे बताता रहूँ आपको, आप विश्वास करोगे तो सब चीज़ होगी। मैं इस चीज़ को आपको ऐसे समझाऊंगा, मान लो आप मेरे कई दोस्त क्या होता है मेरे पिछले वीडियो नहीं देखते और मेरे को सवाल करते हैं कि सर ये इसके बारे में ऐसे कैसे। आप एक बार पीछे वीडियो देख लीजिए, पिछले मेरे चैनल में जाके, उसमें आपको हर चीज़ का जो है जवाब मिलेगा। अब जो ये वीडियोस मैं बता रहा हूँ ये आपको हर एक चीज़ के बारे में डिफाइन करता हुआ बता रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको पॉइंट बताऊँ, वीडियो हमको website से होता क्या, डायरेक्ट कस्टमर मिलता है। हम जब इंटरनेशनल लेवल पे काम करते हैं, मेरी दुकान कहाँ है, कोई बंदा आके यहाँ तो ढूंढेगा नहीं, इंटरनेट पे सब ढूंढते हैं। तो हमारी website एसईओ फ्रेंडली क्या होता है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, यानी कि अगर मेरा मैट्रेस का काम है वो मैट्रेस कीवर्ड सिलेक्शन होना चाहिए। ये सब चीज़ें आगे डीप में मैं बताता चला जाऊंगा, फिलहाल के लिए आप इतना समझ लीजिए हमारी एक website होनी ज़रूरी है, इससे कस्टमर डायरेक्ट मिलता है। दूसरा website का क्या फ़ायदा होता है, हमें कहीं नहीं जाना पड़ता विदेश में, हमारे को अपने डेस्क पे टेबल पे बैठे हुए ही कस्टमर मिल जाता है। इससे बढ़िया क्या बात है भाई। मैं जाऊंगा तो मैं तो बरेली भी कस्टमर ढूंढने नहीं जा सकता क्योंकि बहुत दूर है, बिजनेस लगेगा, सैंपल लेके जाऊंगा। तो अगर website पे खुद मिल के और सामने से कोई बंदा कॉल करता है ना आपकी website देख के, तो इसका मतलब यह है कि वो आपके माल से पहले सेटिस्फाइड हो चुका है, आपके बाकी के गट्स आ गए हैं। एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, मैंने अभी तक नहीं बताई थी कि मैं इस बायर कैसे कन्विंस करते हैं, इसके ऊपर मैंने एक बुक भी लिखी हुई है। वो बुक आपको मैं अभी क्यों नहीं दे सकता, क्योंकि मैंने उसे अमेज़न प्राइम पे अभी हाल ही में उसे प्रमोशन पे डाला था और उनका क्लॉज ये था कि 90 डेज़ के लिए आपको फ्री प्रमोशन पे करना पड़ेगा। अभी मैंने उसको हटा दिया वहाँ से, मैंने कहा मुझको नहीं चाहिए, वहाँ पे पैसे नहीं चाहिए मेरे को, मैं आपको उसका कंटेंट जो है वो फ्री में अवेलेबल करवाऊंगा। आपने कभी भी कि कस्टमर मिलने के बाद में हम उससे किस तरह की बात करते हैं, ये सब चीज़ उसमें लिखी है। अगर मेरे जो दोस्त जो भी ये वीडियो देख रहे हैं उनको अगर वो कंटेंट चाहिए कि कस्टमर मिलने के बाद क्या होता है, तो मेरे को आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, थोड़ा सा टाइम वेट कीजिए, सारी वीडियो देखिए, फिर मैं आपको वो थोड़ा वो टाइम पीरियड मैं थोड़ा उसमें बॉन्डेशन में बंधा हुआ हूँ तो अभी नहीं दे सकता, तो ये मेरी एक मजबूरी है। अगला जो काम क्या होता है website का, वो क्या करती है, एक डिजिटल शोरूम। अब ये हमारी दुकान है, फिजिकल है, हमने यहाँ सजा दिया मटेरियल, कोई बंदा आएगा, पर उसमें website में क्या होता है, हमें उसे डिजिटली सजाना होता है। ये हमारा प्रोडक्ट है, ये इस तरीके का, उसके बारे में हमें लिखना होता है। उसका अगला फ़ायदा क्या होता है website का, हमें website जो होती है वो पूरे वर्ल्ड से इंट्रोड्यूस करवाएगी, पूरे वर्ल्ड से इंट्रोड्यूस कराएगी बिना कहीं जाए। बहुत सस्ता होता है। website में होस्टिंग कैसे लेनी है, website में हमें बनाना कैसा है, डोमेन नेम कैसे लेना। डोमेन नेम के ऊपर मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, एक बार देख लीजिए। जो भी आप अपनी फर्म का नाम रख रहे हैं उसका आप डोमेन पहले देख लेंगे, उसके बाद आप जिन लोगों का नया नया है उनके लिए बता रहा हूँ, पुराने वाले तो कुछ इधर उधर करके कर सकते हैं, बहुत सारे सब डोमेन मैंने बता दिए उसमें, उसके हिसाब से वो देख लेंगे। तीसरा इसका अगला पॉइंट क्या होता है, हमको डिजिटल ब्रोशर मिल जाते हैं कि फिजिकली ब्रोशर क्या होता है, वो पंपलेट वगैरह हम बांटते हैं इधर उधर, तो उसके बारे में बताते हैं ना, तो ये भी चीज़ हमारे को website पे इजीली मिल जाती है। प्रमोशन कैसे करना है, डिजिटल मार्केटिंग कैसे करनी है, मैं अपने वीडियोस में आपको इस तरीके से समझाऊंगा। मुझे ऐसा लगता है कि मेरे सामने वाला जो व्यूअर है उसको कुछ नहीं पता, जो बुद्धिजीवी इंटेलेक्चुअल्स हैं मैं, मैं उनके हिसाब से वीडियो नहीं बनाता। तो जिन लोगों को ये पता है और वो ये सोचते हैं कि ये तो बहुत सिंपल बात बता रहा है, हमें तो इस चीज़ का पहले से पता, तो, तो उनको मैं बता दूं उनकी जानकारी के लिए कि मैं बेसिक नॉलेज से इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मैं ये मान रहा हूं कि जो सामने वीडियो देख रहा है ना, इसको कुछ नहीं पता, ये मेरे जैसा है जिसको बताने वाला भी कोई नहीं था और इसके पास पैसे भी नहीं है कि ये महंगा कोर्स कर ले। तो मैं उनके हिसाब से वीडियो बता रहा हूँ और मेरी ये उम्मीद है कि जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ शायद आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आता होगा किस चीज़ का क्या महत्व है, किस चीज़ का क्या महत्व नहीं है। अगला पॉइंट ये है कि हमें अपने प्रोडक्ट की वीडियो प्रोडक्ट वीडियो बना दी किसी भी प्रोडक्ट की, उसके बारे में अच्छा सा लगे देखने में। वीडियो किसी से भी आप जो है पेड बनवा सकते हैं और उसको अच्छी तरह website में डलवा सकते हैं। जो लोग website है जिनकी, वो वीडियो ज़रूर बना के अपने प्रोडक्ट की डालें और उसका डिस्क्रिप्शन वगैरह सब चीज़ अच्छे से दें। एक फ़ायदा website का क्या है कि दोस्तों कस्टमर इस पर खुद से इन्फॉर्मेशन ले सकता है। जैसे हम लोग भी कभी देखते हैं ना कि हमको ये चीज़ चाहिए, हम उसका website पे जाते हैं और उसको पढ़ते हैं। अगर हमको समझ में आता है कि ये प्रोडक्ट हमारे से मिलता जुलता है तो हम उसको कॉन्टैक्ट करते हैं। अबाउट अस का कॉन्टैक्ट पेज ज़रूर होना चाहिए website में। और लास्ट पॉइंट क्या है, कॉस्ट इफेक्टिव है। आप मानिए कि अगर कहीं पे ऐड देते हैं, बहुत महंगा ऐड होता है, और website पे क्या होता है, आपका वन टाइम इन्वेस्टमेंट होता है, और वो वन टाइम इन्वेस्टमेंट से मतलब है हमने होस्टिंग ही लेनी होती है बेसिकली, डोमेन नेम का उसको हमको रिचार्ज करना पड़ता है, उसके अलावा हमारा कोई खर्चा नहीं होता। तो दोस्तों मैं बहुत जल्दी जल्दी अब वीडियो बना रहा हूँ।
हमारे यहाँ पे जो इस वक्त दिल्ली में माहौल है, बहुत ख़तरनाक माहौल है। आदमी आदमी का दुश्मन बना हुआ है, समझ नहीं आता कौन है कौन दंगाई है कौन क्या है, ये तो ऊपर वाला ही जाने। बट खैर, हमें इन सब चीज़ों से आगे बढ़ के जो है एक दूसरे का साथ देना है, इन सब चीज़ों को नज़रअंदाज करना है और हमें अपने काम धंधे पे ध्यान देना है। बेसिकली जो लोग करते हैं वो लोग बाहर के होते हैं, ये बहुत दुख की बात है। खैर छोड़ो ये सब बात की बातें हैं, राजनीति की बातें हैं, ये सब मैं इनमें नहीं पढ़ूंगा। मेरे को अपने दोस्तों को, जो भी मेरी फैमिली, आप जितने भी सब्सक्राइबर हो, ये मेरी फैमिली हो, आप लोग इन हो गए ना तो कोई धर्म नहीं कोई जात नहीं, आप लोग मेरे फैमिली हो। मैं आपको हर वो चीज़ बताऊंगा जो मुझे पता है, नहीं पता तो उसको सर्च करके बताऊंगा, क्योंकि हो सकता है आपसे ज़्यादा जल्दी मैं उस चीज़ को समझ पाऊँ। आप क्वेश्चन करिए, मैं उसका आंसर देता हूँ। मैं ज़्यादातर कोशिश करता हूँ कि मेरे जितने भी व्यूअर हैं मैं उनको जल्दी से जल्दी आंसर दे दूँ, बट कभी-कभी समय के कारण मैं जो है नहीं दे पाता, इसके लिए मैं सॉरी चाहूँगा। दोस्तों अगले वीडियो में मैं फिर एक नए टॉपिक के साथ आपको मिलूँगा। नमस्कार, धन्यवाद।
पापा। पापा।